अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं बिलाल ज़फ़र, आप देख रहे हैं Hamara Canada. आज मैंने सोते में से उठ के आपके लिए डेली लाइफ अपडेट लेके आया हूं। इट्स बिन वन डे कि मैं मेडिसिन शुरू की है जो मुझे मिली थी फॉर नमूनिया, और मैं पहले से स्लाइटली बेहतर फील कर रहा हूँ। और अलॉन्ग विद द टैबलेट्स मैं वो शरबत भी पी रहा हूँ जो मैं वॉलमार्ट से लेकर आया था। एवरी सिक्स आवर्स टू टी स्पून्स, उसमें इतनी खुमारी है। हाँ, एक तो सुबह मैंने छः बजे पिया वो, और उसके बाद मुझे जाना था ऑफिस। फिर बारह बजे मैंने पिए टू टी स्पून्स, फिर शाम को छः बजे मैंने पिए two teaspoons, and I have not had a chance to sleep. फिर मुझे इतना वो बिल्डअप होता गया, खुमारी इतना मेरे सर पे चढ़ गई कि बस आए उसके बाद ना आई क्रैक डाउन। उस तकरीबन आठ बजे मैं सो गया। जुहा ने सुबह स्कूल जाना था तो उसके उसको सुलाने के लिए मैं थोड़ी देर लेटा कमरे में, तो बस मैं सो ही गया। और अभी रात के बारह बज रहे हैं, इट्स बिन फोर आवर्स कि मैं सो के उठा हूँ। तो अब मैं ईशा की नमाज़ पढ़ूँगा। हालांकि अभी एक घंटा पीछे हो गया है Canada में, तो अब बहुत ही जल्दी जल्दी हो रहा है, लाइक ऑलमोस्ट साढ़े छः बजे या सवा छः बजे ईशा की नमाज़ का टाइम शुरू हो जाता है। तो अभी रात के बारह बज रहे हैं। बहरहाल मैं अभी पढ़ूँगा इंशाल्लाह और फिर बाकी की नींद कंटिन्यू करूँगा। <sighs> मुझे डिप्रेशन हो गया है because of the situation in Gaza, और दुनिया भर में जो कुछ हो रहा है। This has made me take a deeper look into history. तो पता चला है कि ये जो वक्त है जो अभी फ़लस्तीनियों के ऊपर आया हुआ है, ये आज के वक्त की का क्राइसिस है। Many such crises have been happening थ्रू आउट द हिस्ट्री शायद हम फॉर्चुनेट रहे हैं कि हमारे वक्त में ऐसा कुछ हुआ नहीं है, हमें कुछ देखने नहीं मिला, वरना उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ इकहत्तर की जंगें भी हुई थी। मेरी पैदाइश से पहले की बात थी वो। मेरी पैदाइश में कोई प्रैक्टिकल वॉर Pakistan में रहते हुए नहीं एक्सपीरियंस की हमने। Yes there been wars in Afghanistan, Iraq, वो सारी चीज़ें, लेकिन उस वक्त हम छोटे थे, ज़्यादा तवज्जो नहीं जाती थी उन चीज़ों के ऊपर। लेकिन अब जब जैसे जैसे ज़्यादा पता चलता जा रहा है दुनिया के बारे में और स्पेशली जो डायनामिक्स है पॉलिटिकल, आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस एंड मुसलमानों के हिसाब से, तो बड़ा एक डर दिल में बैठता जा रहा है कि टिल नाउ हम सेफ रहे हैं, हमने एक भरपूर ज़िंदगी गुजारी है, लेकिन डर लगता है कि हमारे बच्चों के लिए ये दुनिया किस किस्म की जगह है। वो कलामिटीज़ जो बिफोल हुई हैं हमसे पहले नेशंस के ऊपर और अभी भी हो रही हैं in a certain part of the world. We are fortunate कि हमारे ऊपर अभी नहीं हुई, लेकिन कभी वो लोग भी ऐसी पुरसकून थे जैसे हम हैं अपने अपने घरों में। आज आज उनके ऊपर ऐसे वक्त आया हुआ है, कल हमारे ऊपर आ सकता है ऐसा वक्त। ख़ास तौर पे अहादीस की रोशनी में ये है कि अभी जब आगे आगे मलहमतुल उज़्मा होगा, जो वॉर्स हैं जिनके बारे में हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बताया है, they are very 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 dangerous and frightening. वो सब कुछ अभी होना है। तो बस यही जहन में चलता रहता है कि किसी भी वक्त ये मुसीबत सर पे टूट सकती है और कोई जगह दुनिया में सेफ नहीं है। महसूस हो रही कि इंसान नहीं सोच सकता कि मैं मिडल ईस्ट चला जाऊं तो वहाँ पर सेफ़ हूँ, या मैं Pakistan में सेफ़ हूँ, या मैं दुनिया में कहीं भी मूव कर जाऊँ तो मैं सेफ़ हूँ। And it's not just about my safety, it's about जब दुनिया में किसी के ऊपर भी जुल्म हो रहा होता है तो मुझे तो सुकून नहीं आता, तो बहुत डिप्रेशन चल रहा है। लेकिन वही बात है, इससे ये रियलाइज़ होता है कि दुनिया कुछ भी नहीं है या दुनिया की ज़िंदगी कुछ भी नहीं है।
मुझसे बेहतर लोग हैं जो पल पल मर रहे हैं दुनिया भर में, हर जगह। कितने ही चले गए, कितने ही लोग थे जिन्होंने दुनिया में आकर बहुत कुछ अचीव किया, उसके बाद वो चले गए दुनिया से, या अपनी कुदरती मौत मर गए, या उनके ऊपर जुल्म हुआ, और वो सब अचीवमेंट्स जो उन्होंने दुनिया में हासिल की थी, वो सब चीज़ें जो उन्होंने दुनिया में <coughs> बनाई थी, सब पीछे छोड़ के वो चले गए हैं। सो दिस लाइफ और everything that it has in it is very temporary. बस यही है, मैं कहता हूँ इतना खौफ आता है कि किसी भी वक्त किसी भी किस्म की मुसीबत इंसान के ऊपर टूट सकती है, और ये भी डर रहता है कि ये तो एक दुनिया है, चलें फिर मर जाएंगे तो उसके बाद सुकून होगा या नहीं होगा ये भी आप नहीं कह सकते, क्योंकि वो एक और दुनिया है जिसमें आपके अमाल का एहतसाब होगा। कभी कभी इतना खौफ हो जाता है कि जब मैं इस टॉपिक के ऊपर सोचता हूँ, the reality of life and death, मेरा दिल करता है कि मैं कभी पैदा ही ना हुआ होता या मैं एग्जिस्ट ही नहीं करता, because it's too much to go through, because we are human beings. और मुझे नहीं पता कि मैं कितने पानी में हूँ, और अगर मैं नहीं अल्लाह ताला की अल्लाह ताला ने अगर रहम ना किया खुदा न खास्ता तो फिर क्या होगा। तो वही है कि बस अल्लाह ताला से उम्मीद है, इंशाअल्लाह। ऐसे ही सोचते हैं कि अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए और अपने अमाल इंसान को दुरुस्त करने चाहिए। लेकिन मैं जब वो फुटेजेस देखता हूँ उन बच्चों के ऊपर जो जुल्म हो रहा है, just imagine having to live without even just bathroom, and that probably is the least of their problems nowadays. उनके पास वॉशरूम छोड़े, उनके पास सोने का मौका तक नहीं है। सोते होंगे तो ढस कहीं पर बॉम्ब गिरता होगा, उठ जाते होंगे। They are losing their loved ones. ना खाना, ना पानी, ना सुकून। कहीं पर धमाका होता है तो उधर से बच के निकलने की कोशिश करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जो मर जाते हैं शायद उनकी मुसीबत ख़त्म हो जाती है, और जब बच जाते हैं they still have to continue being in this जहन्नुम। <coughs> और फिर मैं देखता हूँ बेहिसी पाकिस्तानियों की ख़ास तौर पे ये जो बड़ी ऑब्वियस है हमारे ड्रामों से, हमारे जो ये शोज़ हो रहे हैं, अवार्ड्स हो रहे हैं, नाच गाना, ये एक वो चैनल काफ़ी नज़रों से गुजरता रहता है जो बहनों वाला चैनल है Pakistan में। किसी को परवाह ही नहीं है कि दुनिया में क्या हो रहा है। अपनी दुनिया में ऐसे मस्त और मगन लोग हैं, नाच रहे हैं, गा रहे हैं, but this is life, as if this is what life is all about कि भाई आपकी अच्छी चल रही है तो सब ठीक है। But then I'm just, it's a lot of depression that has surrounded me जितना मैं रियलिटी के बारे में सोचता हूँ। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मुझे मशवरा दें, मुझे बताएं how should I think, because it's all very depressing. और अगर ये सोचूं कि भाई Pakistan कभी हम वापस जाएं तो देर आर Pakistan में जो हालात चल रहे हैं लोगों के, कोई हाल नहीं है।